congress party ने आज karnataka का अपना घोषणा पत्र जारी किया और उस घोषणा पत्र में एक सबसे बड़ी बात जो उन लोगों ने ऐलान किया है वो ये कि वो बजरंग दल सरीखे संगठनों पर प्रतिबंध लगाएँगे, बैन करेंगे बजरंग दल को। इसे लेकर सियासत karnataka से लेकर दिल्ली तक गरमाई हुई है, लेकिन हम इस वक्त लखनऊ में हैं और हमारे साथ डिप्टी सीएम keshav prasad maurya हैं, जो कि खुद बजरंग दल से लंबे वक्त तक जुड़े रहे हैं और बजरंग दल से सिर्फ keshav prasad maurya ही नहीं, विनय कटियार सरीखे जो बड़े BJP के नेता हैं, उन्होंने भी बजरंग दल में अपना काफ़ी वक्त दिया है। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
आपने सुना कि बजरंग दल और उस सरीखे संगठनों को बैन करेगी congress party, आप इसको किस तरीके से देखते हैं कि क्या सचमुच congress party ये बंद?
देखिए, कांग्रेस के कांग्रेस के बारे में अगर मुझसे कोई पूछेगा तो मैं यही कहूँगा कि जब नाश मनुष्य पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। उन्होंने बजरंग दल जैसे संगठन, बजरंग दल माने बजरंग शब्द ही श्री हनुमान जी से जुड़ जाता है, और हनुमान जी की जन्मभूमि karnataka किष्किंधा क्षेत्र में माना जाता है। और आज मंगलवार के दिन उन्होंने अपने घोषणा पत्र के माध्यम से जिस प्रकार से कि सरकार में आएँगे तो बजरंग दल को प्रतिबंधित कर देंगे, यह कह करके उन्होंने कांग्रेस मुक्त karnataka नहीं, कांग्रेस मुक्त हिंदुस्तान के दस्तावेज पर आज हस्ताक्षर किए और इसकी भारी कीमत कांग्रेस को चुकानी पड़ेगी।
तो आखिर आपके कहने का आधार क्यों है ऐसा? क्योंकि तमाम सर्वे तो ये कह रहे हैं कि congress party इस वक्त जीतने की स्थिति में, बहुत सारे सर्वे कह रहे हैं कि BJP वहाँ हार सकती है चुनाव में, और congress party ने तो सिर्फ बजरंग दल ही नहीं, उन्होंने कहा बजरंग दल, PFI ऐसे तमाम संगठनों को बैन करेंगे, एक तरीके से तुलना भी की।
देखिए, PFI ये सिमी का बदला हुआ रूप है, एक देश विरोधी संगठन है, देश विरोधी गतिविधियों का हिस्सा है। बजरंग दल जय श्री राम कहता है और PFI भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशा अल्लाह इंशा अल्लाह के नारे लगाता है। भारत के टुकड़े करने वालों से और भारत को एकजुट रखने वालों से तुलना करना ही ये महापाप किया है। बजरंग दल का स्लोगन उन्होंने देखा नहीं होगा, वह सेवा, सुरक्षा, संस्कार, समाज की सेवा करना, समाज की सुरक्षा करना और संस्कार युक्त तरीके से करना, ये एक विचार लेकर के, हाँ, विश्व हिंदू परिषद की युवा शाखा होने के कारण एक हिंदूवादी संगठन है। और कभी इसी congress party ने भगवान श्री राम के अस्तित्व को नकार दिया था कि राम हुए ही नहीं।
और राम हुए नहीं जब ये बोला तो आज राम मंदिर में सिर झुकाने क्यों जाना पड़ रहा है? क्योंकि उनको मालूम है कि राम से द्रोह करके कांग्रेस ही मिट जाएगी। इसलिए राम जी के जन्मभूमि पर जाके मेथा माथा टेकने के लिए ये विवश हो रहे हैं। आज श्री हनुमान जी महाराज के नाम से जो बजरंग दल रूपी विश्व हिंदू परिषद का युवा संगठन है, उस पर प्रतिबंध की घोषणा कर्नाटक चुनाव में शुद्ध रूप से हिंदू समाज को अपमानित करने के लिए, मुस्लिम तुष्टिकरण की घटिया राजनीति करने के लिए किया गया है। और इसका जवाब कर्नाटक के विधानसभा चुनाव में तो लोग देंगे ही कांग्रेस को, लेकिन हिंदुस्तान का जो भी चुनाव होगा हर उस चुनाव में कांग्रेस को इसका जवाब देना पड़ेगा और कांग्रेस मुक्त भारत बनाने के लिए शुरुआत कांग्रेस ने स्वयं कर दी है।
लेकिन कांग्रेस हमेशा ये कह रही है कि वो नफ़रत की राजनीति ख़त्म करना चाहती है और बजरंग दल अतिवादी हिंदू संगठन है, नफ़रत फैला सकता है, फैलाता है, इसलिए उनके घोषणा पत्र में
कांग्रेस अगर देशभक्त और देशद्रोही का अंतर नहीं समझती है, भारत माता की जय बोलने वाले और भारत के टुकड़े करने वालों के बीच में फर्क नहीं समझती है, तो फिर कांग्रेस इतनी पुरानी पार्टी और कांग्रेस शासन करने के लायक ही नहीं है। कांग्रेस का यह जो चरित्र है वह जो छिपा छिपा रहता था, आज वो प्रकट हो गया है। यह वादा करना कर्नाटक की जनता से कि हम आएंगे तो हम पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण, अर्थात वो वहाँ मुस्लिमों को अलग से आरक्षण देने की बात कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि जो संविधान सम्मत है वो आरक्षण हम देंगे, धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं देंगे। PFI एक देश विरोधी गतिविधियों का हिस्सा बन चुका है, इसलिए उसको प्रतिबंधित करेंगे। तो उसकी जवाबी कार्रवाई में कांग्रेस ने बजरंग दल का नाम लिया है। उनको बजरंग दल के बारे में कुछ नहीं मालूम है। अगर बजरंग दल के बारे में उनको मालूम होता तो ऐसी गलती कोई कांग्रेसी या कांग्रेस का नेता यह घोषणा पत्र जारी करते समय नहीं करता।
एक और सवाल इससे जुड़ता है, आपको लगता नहीं कांग्रेस ने सोच समझ के किया है, उनको मालूम है कि उनको किससे लड़ना है?
कांग्रेस ने ये हिंदुओं को अपमानित करने के लिए किया है। ये कांग्रेस का हिंदू विरोधी चरित्र है। ये कांग्रेस की मुस्लिम तुष्टीकरण की घटिया राजनीति है, जिसके कारण से देश 2014 से पहले 60 साल की सरकार में 120 साल पीछे चला गया और 8 साल की सरकार में 60 साल आगे चला गया। मोदी जी के नेतृत्व में आज ऐसा भारत बन रहा है। कांग्रेस की अगुवाई में बुरा हाल था, आज हम प्रगति कर रहे हैं। तो कांग्रेस ने जो रास्ता चुना है वो अपने आप अपनी बर्बादी का रास्ता चुना।
बहुत शुक्रिया। तो हमारे साथ थे keshav prasad maurya और इन्होंने आज बजरंग दल पर जो प्रतिबंध लगा है उस पर खुलकर अपनी बात कही कि कांग्रेस के लिए ये, उन्होंने कहा कि जब नाश मनुष्य पर छाता है पहले विवेक मर जाता है, यानी कांग्रेस के लिए मुश्किल की घड़ी कर्नाटक में, keshav prasad maurya के मुताबिक। संजय सिंह के साथ कुमार अभिषेक, लखनऊ, aaj tak.